अगर आप बजाज का फिनसर्व EMI card लेना चाहते हैं तो आज का यह वीडियो आपके लिए है। आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप किस प्रकार से बजाज का फिनसर्व कार्ड घर बैठे ही अपने मोबाइल फ़ोन से या कंप्यूटर से अप्लाई कर सकते हो। अगर आप इस बताए हुए प्रोसेस से Bajaj Finserv EMI card के लिए अप्लाई करते हो तो आपका जो बजाज का फिनसर्व EMI card है वो सिर्फ 10 मिनट के अंदर बनकर तैयार हो जाता है। और अगर आपका सिबिल अच्छा है तो आपके सिबिल के अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको क्रेडिट लिमिट मिलती है। आपको यहाँ पर इस कार्ड पर जो लिमिट दी जाती है उस लिमिट का आप यहाँ पर पर्सनल लोन भी ले सकते हो। इसके अलावा आपको जो यहाँ पर लिमिट दी जाती है उस लिमिट के अंडर में आप यहाँ पर किसी भी सामान को EMI पर परचेज कर सकते हो। अगर आप भी बजाज का फिनसर्व EMI card apply करना चाहते हैं, उसको घर बैठे बनवाना चाहते हैं, तो किस प्रकार से आप तुरंत अपना बजाज का फिनसर्व EMI card बना सकते हैं उसका कंप्लीट प्रोसेस जानने के लिए चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन की ओर।
बजाज का फिनसर्व कार्ड बनवाने के लिए जो EMI card होता है उसको बनवाने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में एक ऐप को डाउनलोड करना है। उस ऐप का नाम है Bajaj Finserv instant loan credit card EMI card. आपको यह वाला ऐप अपने मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल करना है। उसके बाद सिंपली आप इसे ओपन करेंगे। जब आप इसे ओपन करोगे तो ओपन करने के बाद यह आपसे कुछ परमिशंस मांगेगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर जो ग्रांट परमिशन का ऑप्शन मिलता है आपको इसको यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद आपसे यहाँ पर परमिशन वगैरह मांगेगा, सबको आपको यहाँ से अलो पर क्लिक करना है। सबको यहाँ पर आप अलो कर दोगे तो अलो करने के बाद वापस से आपको ग्रांट परमिशन पर क्लिक करना है। उसके बाद अब आपसे ये यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर मांगता है तो आपको यहाँ पर वह वाला मोबाइल नंबर देना है जो आप मोबाइल नंबर यहाँ पर आप इस कार्ड के साथ लिंक करना चाहते हो। जैसे हमने यहाँ पर मोबाइल नंबर दे दिया। उसके बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलता है कंटिन्यू का, तो सिंपली आप कंटिन्यू पर क्लिक जो ओटीपी आपको रिसीव होता है वह वाला ओटीपी आप यहाँ पर एंटर करेंगे और ओटीपी एंटर करने के बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलता है कंटिन्यू का, तो सिंपली आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे।
पर
ओटीपी डालने के बाद अब आपके सामने Bajaj Finserv का जो ऐप है उसका जो डैशबोर्ड है वो अब आपके सामने इस प्रकार से आ जाता है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर अपना Bajaj Finserv कार्ड बनवाने के लिए आपको यहाँ पर नीचे ऑप्शन मिलता है ऑफर्स का, यहाँ पर आपको एक लोगो मिलता है, आपको इस ऑफर्स वाले लोगो पर क्लिक करना है। उसके बाद यह आपसे यहाँ पर पूछता है कि आप यहाँ पर सैलरीड पर्सन हो या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड हो, तो आपको यहाँ पर अगर आप सैलरीड हो तो आपको यहाँ पर सैलरीड वाले ऑप्शन पर टिक करना है। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हो तो सेल्फ एम्प्लॉयड आपको सिलेक्ट करना है। जिसे हम यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉयड सिलेक्ट करते हैं, हम सेल्फ एम्प्लॉयड पर क्लिक करते हैं। उसके बाद आप जितने भी ऑफर्स के लिए अवेलेबल हो, आप उनके लिए एलिजिबल हो, वो सारे ऑफर्स की जो लिस्ट है वो आपको यहाँ पर दिख जाती है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना बजाज का फिनसर्व EMI card बनवाने के लिए आपको बिल्कुल नीचे स्क्रॉल करना है और आपको यहाँ पर नीचे जब आप स्क्रॉल करोगे तो आपको ऑप्शन मिल जाएगा EMI card का और नीचे आपको ऑप्शन मिल जाएगा सी डिटेल का। यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर सी डिटेल का और अप्लाई now का दो ऑप्शन आपको मिलते हैं। तो अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पर अप्लाई now का बटन दिखेगा, आपको इस अप्लाई now वाले बटन पर क्लिक करना है। जिसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे, यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो आपको जो आपका इंस्टा EMI card मिलेगा वो कुछ इस तरीके के देखने को मिलेगा। बस आपको यहाँ पर टोटल थ्री स्टेप्स फॉलो करने हैं और तीन स्टेप फॉलो करने के बाद आपका जो EMI card है वो आपको यहाँ पर शो हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना कार्ड अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलता है मोबाइल नंबर का, तो मोबाइल नंबर आपको वही डालना है जो आपने रजिस्ट्रेशन करते टाइम डाला था। उसके बाद जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है, डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर डाल देनी है। उसके बाद आपको अप्लाई नाउ पर क्लिक करना है। उसके बाद जो मोबाइल नंबर आपने डाला है उस मोबाइल पर एक ओटीपी जाएगा, वह वाला ओटीपी आप यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद सबमिट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। जैसे आप सबमिट ओटीपी पर क्लिक करोगे, सबमिट ओटीपी पर क्लिक करने के बाद आपका जो मोबाइल नंबर है उसको यहाँ पर वेरीफाई किया जाएगा। और आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर हमारा जो कार्ड है वो हमें यहाँ पर अप्रूव्ड हो चुका है। आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर लिखा हुआ है congratulations your insta EMI card approved limit is, और हमें यहाँ पर टोटल पचास हज़ार रुपये की लिमिट मिली है। आप यहाँ पर लाइव देख सकते हो हमारा जो कार्ड है वो यहाँ पर अप्रूव्ड हो चुका है। यहाँ पर लिखा हुआ है congratulations your insta EMI card approved limit is पचास हज़ार। पचास हज़ार रुपये वाला जो हमारा EMI card है वो यहाँ पर अप्रूव्ड हो चुका है। और यहाँ पर हमें हमारा जो सिंस है, मतलब यह कब से अप्रूव्ड है, यहाँ पर हमें डेट दी गई है। और जो यहाँ पर डेट दी गई है वैलिड टिल, इस वाली डेट तक हमारा जो कार्ड है EMI वाला कार्ड वो अब हमें यहाँ पर एक्टिवेट होने के बाद मिल जाएगा और हमारा जो कार्ड हमें मिलेगा वो इस डेट तक वैलिड होगा। अब आपको यहाँ पर पहली स्टेप हमने यहाँ पर फॉलो कर ली है। बस अब हमें इस कार्ड को लेने के लिए दो स्टेप और फॉलो करने हैं। उसके बाद हमारा जो कार्ड है वो यहाँ पर एक्टिवेट हो जाएगा और एक्टिवेट होने के बाद हमारा जो बजाज का फिनसर्व कार्ड है वो हमें मिल जाएगा। तो सबसे पहले कार्ड को अप्लाई करने के लिए आपको नीचे ऑप्शन मिलता है प्रोसीड का, प्रोसीड पर आप क्लिक करें। प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद यह जो आपकी केवाईसी डिटेल है जो आपने अभी जस्ट डाली है उन सारी केवाईसी डिटेल को यह यहाँ पर वेरीफाई करेंगे। उसके बाद जो आपका यहाँ पर एड्रेस है वह वाला एड्रेस यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हो जो भी आपका एड्रेस है वह वाला एड्रेस यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाता है। आप यहाँ पर देख सकते हो एड्रेस आने के बाद सिंपली आपको नीचे स्क्रॉल करना है और आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है प्रोसीड का, तो सिंपली आपको प्रोसीड पर क्लिक करना है। जिसे आप प्रोसीड पर क्लिक करोगे, प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद वापस से यह जो आपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह डाले हैं उन सारे डॉक्यूमेंट्स को यहाँ पर कलेक्ट करेंगे, वो यहाँ पर वेरीफाई करेंगे। और आप देख सकते हो कि यहाँ पर आपका जो पे नाउ का आपको ऑप्शन मिल चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हो अगर आप यहाँ पर बजाज का जो फिनसर्व EMI card है उसको अगर आप बनवा रहे हो पहली बार अगर आप एक्टिवेट करते हो तो आपको यहाँ पर आपका जो बजाज का फिनसर्व EMI card है उसको बनवाने के लिए आपको यहाँ पर पहली बार पाँच सौ सड़सठ रुपये का payment करना होगा। आप यहाँ पर देख सकते हो यह जो payment है वो एक बार आपको करना है। उसके बाद आपसे यहाँ पर Bajaj Finserv EMI card के लिए जो फीस है वो आपसे ली जाती है, जो कि आपको यहाँ पर एनुअल देनी होती है। तो इस वाले कार्ड को आपको एक्टिवेट करने के लिए यहाँ पर आपको पे नाउ पर क्लिक करना है और पे नाउ पर आप जैसे ही क्लिक करोगे, पे नाउ पर क्लिक करने के बाद यह आपको payment का जो गेटवे है वो वहाँ पर आपको रिडायरेक्ट कर देंगे। और आपको यहाँ पर अगर यूपीआई फ़ोनपे वगैरह से payment करना है तो आपको यूपीआई ही सिलेक्ट कर रहने देना है।
उसके बाद या फिर आप चाहो तो यहाँ पर आपको वॉलेट का ऑप्शन मिलेगा, लेकिन वॉलेट में आपको फ़ोनपे वगैरह का ऑप्शन नहीं मिलता है, तो आपको यूपीआई पर ही सिलेक्ट रहने देना है। उसके बाद पे नाउ पर क्लिक करना है। पे नाउ पर आप क्लिक करोगे तो पे नाउ पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर जिस भी मेथड से आप payment करना चाहते हो उस वाले मेथड से आपको यहाँ पर payment कर देना है।
उसके बाद जैसे ही आप यहाँ पर payment कर दोगे उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ आ जाएगा payment सक्सेसफुल और यहाँ पर आपकी ट्रांजैक्शन आईडी, यहाँ पर आपका जो ट्रांजैक्शन है उसका स्टेटस आ जाएगा। उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पर हमारा जो payment है वो सक्सेसफुल हो चुका है। अब आपको यहाँ पर अपना जो EMI card है उसको एक्टिवेट करना है, तो उसके लिए आपको नीचे ऑप्शन मिलता है एक्टिवेट नाउ का, तो सिंपली आप एक्टिवेट नाउ पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप एक्टिवेट नाउ पर क्लिक करोगे, एक्टिवेट नाउ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना जो EMI card है उसको एक्टिवेट करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर आपका जो बैंक अकाउंट है उसकी डिटेल आपको यहाँ पर देनी होगी। यहाँ पर आपको सबसे पहले आपका जो बैंक अकाउंट है जिसको आप यहाँ पर इस कार्ड के साथ लिंक करना चाहते हो उसका बैंक का अकाउंट नंबर आपको यहाँ पर देना है। उसके बाद जो आपका आईएफएससी कोड है वह वाला आईएफएससी कोड आपको यहाँ पर देना है जिस बैंक का आप यहाँ पर आईएफएससी कोड लगा रहे हो। उसके बाद आपको यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करना है। उसके बाद जैसे ही आप यहाँ पर बैंक डिटेल डालोगे, बैंक डिटेल डालने के बाद जो भी आपकी पर्सनल डिटेल है, आपके बैंक की डिटेल है वो आपके सामने आ जाएगी, आप यहाँ पर देख सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आपको चेक बॉक्स का ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ पर चेक बॉक्स पर क्लिक करना है। उसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिल जाता है सबमिट का, सिंपली आपको सबमिट पर क्लिक करना है। अगर आप इस EMI card से कोई EMI पर कोई फ़ोन परचेज करते हो या अदर कोई चीज़ परचेज करते हो तो अगर आप उसका टाइम टू टाइम payment कर देते हो तब तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन अगर आप उसका टाइम टू टाइम payment नहीं करते हो और आपके EMI card से उसका payment कट जाता है तो आपके EMI card में पैसा वापस लेने के लिए जो अकाउंट नंबर आपने लगाया है उस अकाउंट से आपका जो पैसा है वो ऑटोमेटिक यहाँ पर डेबिट होता रहेगा। मतलब अगर आप यहाँ पर EMI card में अपना पैसा जमा नहीं करवाते हो तो जो अकाउंट नंबर आपने डाला है उस अकाउंट से आपका जो पैसा है वो यहाँ पर डेबिट हो जाएगा। उसके बाद कार्ड को फुल एक्टिवेट करने के लिए आपको यहाँ से इसको कंसेंट देना है। उसके बाद सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे आप सबमिट पर क्लिक करते हो, सबमिट कर क्लिक करने के बाद आपका जो पेज है वो वापस से यहाँ पर लोडिंग लेना स्टार्ट हो जाता है। आपको यहाँ पर थोड़ी देर वेट करना है जब तक कि आपका जो यहाँ पर पेज है वो पूरी तरीके से सबमिट नहीं हो जाता है।
उसके बाद जैसे ही आप सबमिट कर देते हो, सबमिट करने के बाद आपका जो कार्ड है वो अब एक्टिवेट हो जाता है। अब आपको अपना EMI card देखने के लिए आपको यहाँ पर वापस से home पर क्लिक करना है। जैसे आप home पर क्लिक करोगे आपको यहाँ पर बीच में ऑप्शन मिलेगा EMI card का, आपको इस EMI card पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपका जो मोबाइल नंबर है वो ऑटोमेटिक आ जाएगा और यहाँ पर जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है, डेट ऑफ बर्थ आपको डालनी है। उसके बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पर आपका जो EMI card है वो पूरा यहाँ पर शो हो चुका है। यहाँ पर आपको अगर आप अनब्लॉक कार्ड नंबर पर क्लिक करोगे तो आपका जो यहाँ पर कार्ड का नंबर पूरा शो नहीं हो रहा है। अगर आप अनब्लॉक कर दोगे तो आपका जो कार्ड है उसका पूरा नंबर आपको यहाँ पर शो हो जाएगा। इसी के साथ आप देख सकते हो कि यहाँ पर हमारा जो कार्ड है, जो हमें इसकी लिमिट मिली है वो टोटल पचास हज़ार रुपये इसकी लिमिट मिली है।
और अभी तक हमने यहाँ से इस कार्ड को सिर्फ एक्टिवेट किया है। आप यहाँ पर देख सकते हो कार्ड का जो स्टेटस है वो यहाँ पर एक्टिवेट दिखा रहा है। हमने यहाँ पर एक भी रुपए की जो लिमिट है वो यहाँ पर यूज नहीं ली है। टोटल हमारा जो कार्ड है उस कार्ड के अंदर अभी तक हमारा जो पचास हज़ार रुपये है वो इसकी लिमिट हो चुकी है। तो यहाँ पर मैंने आपको बजाज का फिनसर्व कार्ड लाइव मैंने अप्लाई करके दिखा दिया है और साथ ही यहाँ पर एक्टिवेट करके दिखा दिया है और साथ ही जो लिमिट मिली है वो लिमिट भी मैंने आपको यहाँ पर बता दी है। अगर आप बजाज का फिनसर्व कार्ड इस प्रकार से लेना चाहते हैं तो ईजिली तरीके से बिना कोई डॉक्यूमेंट वर्क करके आप तुरंत ही दस मिनट के अंदर अपना जो बजाज का फिनसर्व कार्ड है वो यहाँ से अप्लाई कर सकते हो और तुरंत ही इसका आप बेनिफिट ले सकते हो, तुरंत ही आप इसको कहीं पर भी काम में ले सकते हो। अब आपके माइंड में एक बात आ रही होगी कि आपने यहाँ पर बजाज का फिनसर्व EMI card बनवा लिया, लेकिन आपने यहाँ पर जो आपकी पर्सनल डिटेल वगैरह है जैसे आपका आधार कार्ड नंबर, आपका पैन कार्ड नंबर, वो तो आपने यहाँ पर फिल किया ही नहीं। आपने यहाँ पर आपकी जो पर्सनल डिटेल है वो आपने फिल की ही नहीं। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर बता दूँ कि आप यहाँ पर जैसे ही ऑफर्स पर जाओगे, सेल्फ एम्प्लॉयड पर क्लिक करोगे, उसके बाद जो आपका बजाज का फिनसर्व EMI card है इस पर आप क्लिक करोगे और आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलता है अप्लाई नाउ का, आप इस पर क्लिक करोगे तो जो भी आपकी पर्सनल डिटेल है, अगर आप यहाँ पर पहली बार इसके लिए अप्लाई कर रहे हो तो पहली बार अप्लाई करते टाइम आपसे यहाँ पर आपकी जो पर्सनल डिटेल है वो सारी मांगी जाएगी, जैसे आपका आधार कार्ड नंबर, आपका पैन कार्ड नंबर, आपका जो एड्रेस वगैरह है वो सब कुछ आपको यहाँ से मांगा जाएगा। तो मेरे से यहाँ पर क्यों नहीं मांगा गया, क्योंकि मैंने यहाँ पर बजाज का फिनसर्व कार्ड लेने के लिए पहले एक महीने पहले अप्लाई किया था और मैं इसके लिए एलिजिबल नहीं था, उसके कारण मेरे को यहाँ पे हमारा जो बजाज का फिनसर्व कार्ड है वो पहले नहीं मिला था। और जब मैंने पहले इसके लिए अप्लाई किया था तो सारी डिटेल मैंने यहाँ पर फिल की थी, मेरा आधार नंबर, पैन कार्ड नंबर वगैरह सब कुछ मैंने फिल किया था। तो उसी की वजह से जब हमने इसको दोबारा अप्लाई किया तो सारी जो डिटेल है वो हमें यहाँ पर ऑटोमेटिक जो हमने पहले फिल की थी वहाँ से ऑटोमेटिक यहाँ पर डिडक्ट कर ली गई है। इस वजह से यहाँ पर हमें दोबारा से हमारी जो डिटेल है वो फिल करने की ज़रूरत हमें नहीं पड़ी है। अगर आप यहाँ पर पहली बार अपना जो डिटेल है इसके लिए जो कार्ड है इस कार्ड के लिए पहली बार आप अप्लाई कर रहे हो तो आपको यहाँ पर सारी डिटेल आपकी फिल करनी होगी। अगर आप इसके लिए एलिजिबल नहीं होते हो और वापस से आप इसके लिए ट्राई करते हो तो आपको यहाँ पर दोबारा अप्लाई करने के लिए किसी प्रकार की डिटेल फिल नहीं करनी है। जो आपने डिटेल पहले फिल की है वो आपकी सारी डिटेल यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाती है। तो यहाँ पर मैंने आज के इस वीडियो में आपको बजाज का फिनसर्व कार्ड किस प्रकार से आप घर बैठे ही बिना कहीं पर जाए ऑनलाइन अपने मोबाइल फ़ोन से सिर्फ दस मिनट के अंदर बजाज का फिनसर्व कार्ड एक्टिवेट कर सकते हो, उसको पा सकते हो, उसका कंप्लीट प्रोसेस मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया है। उम्मीद करता हूँ कि बजाज को फिनसर्व का जो EMI card है उसको बनवाने का जो कंप्लीट प्रोसेस है वो आपके समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके अलावा अगर आपको बजाज का फिनसर्व EMI card बनवाने में किसी प्रकार की प्रॉब्लम आ रही है तो आप हमें नीचे कमेंट करके लिख सकते हैं, या फिर मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम और टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, वहां पर जाकर आप हमें इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, या फिर मुझे डायरेक्ट इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, क्योंकि जो भी हमें इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पर टेक रिलेटेड इशू का मैसेज करता है हम उसका हंड्रेड परसेंट रिप्लाई देने की कोशिश करते हैं।